अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे रेस्टोरेंट स्टाइल saag wala chicken, जिसे आप palak chicken भी कह सकते हैं, जो कि Badhti Thand में बेहद ही टेस्टी और लाजवाब लगता है। तो आप, आप एक बार इसे बनाकर ज़रूर देखिए और ट्राई करिए और हमें बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए इसे बना लेते हैं। ये मैंने आधा किलो पालक ले लिया है, इसे अच्छे से धोकर वॉश कर लिया था और इसके मोटे मोटे डंठल हमने अलग निकाल लिए हैं, सॉफ्ट सॉफ्ट हमने इसी में रख लिए हैं। अब हमने इसे अच्छे से धो लिया था। अब चिकन ले लिया है मैंने, चिकन भी आधा केजी है। तो अब मैं एक कढ़ाई में मैंने पाँच कप पानी ऐड कर दिया है। उसमें हम आधा टीस्पून नमक और आधा टीस्पून चीनी ऐड कर देंगे, क्योंकि हम पालक को बॉईल करेंगे। अब पानी में अच्छे से एक उबाल आ जाएगा तो हम पालक ऐड कर देंगे इसमें। पालक को हम खूब अच्छे से धो लेंगे, धोकर खूब अच्छे से ऐड कर देंगे इसमें। और हम इसे ज़्यादा बॉईल नहीं करेंगे, हम क्या करेंगे, इसे एक मिनट तक ही बॉईल करेंगे। जब हल्का सा ये सॉफ्ट हो जाएगा तो हम इसे एक मिनट बाद बाहर निकाल लेंगे। अब ये देखिए सॉफ्ट हो चुका है पालक, तो एक मिनट बाद हम इसे बाहर निकाल कर ठंडे पानी में ऐड कर देंगे, चिल्ड पानी में। ये मैंने एक परात में ठंडा पानी रखा हुआ था तो उसी में ऐड कर देंगे। इसे दो मिनट तक उसी में ही रहने देंगे। दो मिनट बाद हम मिक्सी के जार में पालक को निकाल कर ऐड कर देंगे और आधा मुट्ठी हरा धनिया और चार से पाँच हरी मिर्ची है, ये भी मिक्सी में ऐड कर दूंगी। इसका एक पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरीके से इसका बारीक पेस्ट बनाकर हम तैयार कर लेंगे। अब मैं क्या करूँगी, एक पतीला लूँगी, उसमें आधा कप सरसों का ऑयल ऐड कर दिया। सरसों के ऑयल को खूब अच्छे से धुआंधार गर्म कर लेंगे। फिर हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और थोड़ा ठंडा होने देंगे ऑयल को। सरसों के तेल में टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, तीन से चार हरी इलायची और तीन से चार लौंग है, दो तेज़ पत्ते डाल देंगे इसमें। अच्छे से क्रेकल करेंगे। अभी मैंने गैस को ऑन नहीं किया है क्योंकि तेल बहुत गर्म है पहले से ही। एक बड़े साइज़ का प्याज है, उसे भी मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है, वो भी ऐड कर दिया। अब मैंने गैस को ऑन कर लिया है और दो साबुत लाल मिर्ची हैं, इनको तोड़कर ऐड कर देंगे। और दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट है, खूब अच्छे से इनको भूनेंगे पेस्ट डालकर भी, क्योंकि इनका कच्चापन निकल जाए। अब इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड कर दूंगी। दो टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, एक टीस्पून नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग कर दीजिएगा, एक टीस्पून इसमें रेगुलर लाल मिर्ची, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर है। ये पाउडर मसाले डालकर हम खूब अच्छे से भून लेंगे। मसाले आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से जितना खाना पसंद करते हैं ऐड कर सकते हैं, कम ज़्यादा। अब खूब अच्छे से मसाले को भून लूँगी मैं, खूब अच्छे से भूनेंगे। जब इस तरीके से हम भूनकर मसाला बनाते हैं तो सालन का टेस्ट और इन्हेंस हो जाता है। अब ये दो टमाटर हैं, मैंने इनको भी बारीक बारीक चॉप कर लिया था। आप स्लाइसेस में कट कर कर भी ऐड कर सकते हैं। टमाटर डालकर भी खूब अच्छे से मसाले को एक से दो मिनट तक भून लेंगे।
अब मैं इसमें चिकन ऐड कर दूंगी। 500 ग्राम चिकन है, 500 ग्राम मैंने चिकन ले लिया है। चिकन के पीसेस थोड़े बड़े बड़े ले लीजिएगा। अब ये इसमें ऐड कर देंगे। चिकन को ऐड करके खूब अच्छे से चिकन को भूनेंगे हम 2 से 3 मिनट तक और गैस को लो टू मीडियम रखकर खूब अच्छे से हम कसकर भून लेंगे इसे। अब हमने जो पालक की प्यूरी बनाकर तैयार की थी ना, वो भी इसी में ऐड कर देंगे। अब ऐड करने के बाद इसे भी खूब अच्छे से भून लेंगे। अब मैं इसमें पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करूँगी क्योंकि पालक और गोश्त दोनों अपना पानी खुद रिलीज़ करेंगे, इसी में ही ये पक जाएगा। अब ढककर हम इसे 15 से 20 मिनट तक पकाएंगे, गैस को लो टू मीडियम रखकर। 15 से 20 मिनट बाद हम खोल कर देखेंगे कि हमारे palak chicken एकदम टेस्टी सा लाजवाब बनकर तैयार हो गया है और ये बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बना था। अब मैं इसमें 1 टेबलस्पून कसूरी मेथी और हाफ टी स्पून इसमें गरम मसाला ऐड कर दूंगी। कसूरी मेथी आप खाना पसंद करते हैं तो ऐड कर दीजिएगा, वरना स्किप भी कर सकते हैं। और खूब अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, ये इतना टेस्टी और लाजवाब बनता है। अगर आप साग खाने के शौकीन हैं, गोश्त के साथ चिकन के साथ एक बार बनाकर ज़रूर देखिए, बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बना, बनता है। तो अब मैं इसे ढक दूंगी। अब मैं फाइनली इसमें एक तड़का लगाऊंगी। ये मैंने एक पैन में 2 टेबलस्पून देसी घी ऐड कर दिया है। देसी घी को खूब अच्छे से मैं गरम कर लूँगी। गरम करने के बाद मैं इसमें आधा इंच अदरक के टुकड़े को बारीक बारीक स्लाइसेस में कट कर कर ऐड कर दूँ। आप लहसुन भी ऐड कर सकते हैं। और इसे थोड़ा सा हम क्रेकल करेंगे और गैस को बंद कर देंगे। और कश्मीरी लाल मिर्ची डाल दी है मैंने आधा टीस्पून, और डालकर मिक्स कर कर इसमें एक तड़का लगा देंगे। इस, इस तरीके से जब हम तड़का लगाते हैं तो इसका टेस्ट और इन्हेंस हो जाता है। आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिए। अगर मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। कमेंट में बताइए कि आपको मेरी ये टेस्टी सी रेसिपी कैसी लगी। तो मैं आपको अब सर्व कर कर दिखा देती हूँ। ये अगर आप शौक से पालक वगैरह साग वगैरह खाते हैं तो आप एक बार चिकन में या मटन में बनाकर ज़रूर देखिए। आप, मैंने इसे चिकन में बनाया है, आप इसे मटन में भी बना सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बनता है। मेरे घर में सबको पसंद आया था। आप एक बार ट्राई ज़रूर करिए और हमें कमेंट में बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी और अपने फैमिली मेम्बर में आगे शेयर ज़रूर करिए टेस्टी सी रेसिपी को। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगली नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।